Good morning student, Saint Angel की ऑनलाइन क्लास में आज हम हिंदी व्याकरण में प्रत्यय पढ़ेंगे। हमने अपनी लास्ट वीडियो में उपसर्ग पढ़े थे, जिसमें हमने आपको बताया था कि वे शब्दांश जो शब्द के शुरू में जुड़कर उसके अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं या उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। उसी तरह से आज हम प्रत्यय पढ़ेंगे। देखिए, प्रत्यय में हम बताते हैं आपको कि शब्दों के अंत में कुछ शब्दांशों के लगने से, शब्दों के अंत में, जैसे उपसर्ग में आप पढ़, आपने पढ़ा था शब्दों के शुरू में, तो ठीक उसी तरह से प्रत्यय में पढ़ेंगे आप शब्दों के अंत में कुछ शब्दांशों के लगने से नए शब्द बन जाते हैं। ऐसे शब्दांशों को प्रत्यय कहा जाता है। जैसे आपका मूल शब्द है टोपी, अब हमने उसमें प्रत्यय जोड़ा वाला, तो क्या बना? टोपी वाला। ऐसी देखिए तैराक प्लस ई, ई क्या है हमारा? उप प्रत्यय। क्या है हमारा? प्रत्यय। तो आपका क्या बना? तैराकी। उसी तरह से झूल प्लस आ, झूला। जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर नवीन शब्द निर्मित करते हैं, अर्थात नए शब्दों का निर्माण करते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय के विषय में निम्नलिखित कुछ बातें हैं जो ध्यान देने योग्य हैं। देखिए, प्रत्यय सदा शब्दों के अंत में ही जुड़ते हैं। प्रत्यय का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं हो सकता कि सिर्फ आप प्रत्यय ही आप शब्दों में ला दें तो इस प्रकार प्रत्ययों का जो प्रयोग है वो स्वतंत्र रूप में नहीं हो सकता। मूल शब्द जो होते हैं वो अपने स्वतंत्र रूप में आते हैं, जबकि प्रत्यय अपने स्वतंत्र रूप में नहीं आते हैं। इनके जुड़ने से शब्द में, शब्द के अर्थ में परिवर्तन या विशेषता उत्पन्न होती है। प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक कृत प्रत्यय और नंबर दो तद्धित प्रत्यय। सबसे पहले आता है आपका कृत प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय आता है आपका? कृत प्रत्यय। देखिए, कृत प्रत्यय में आप देखिए क्रिया की धातुओं के अंत में लगने वाले प्रत्यय, क्रिया की धातुओं के अंत में लगने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। इन प्रत्ययों की सहायता से बने शब्द कृदंत कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कृदंत कहलाते हैं। एक बार फिर से देखेंगे डेफिनेशन। क्रिया की धातुओं के अंत में लगने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। इन प्रत्ययों की सहायता से बने शब्द कृदंत कहलाते हैं। हिंदी में निम्नलिखित कृत प्रत्यय हैं। देखिए कौन कौन से हैं। नंबर एक, कृतवाचक कृत प्रत्यय।
कौन सा है? नंबर एक, कर्तृवाचक कृत प्रत्यय। कर्तृवाचक में देखिए क्या है, क्रिया के कर्ता का ज्ञान कराने वाले प्रत्यय। क्रिया के कर्ता का ज्ञान कराने वाले प्रत्यय कर्तृवाचक कृत प्रत्यय कहलाते हैं। कौन कौन से एक बार देखेंगे। कर्तृवाचक कृत प्रत्यय हैं आपके एत, अक्कड़, आका आकू, आलू, आक, आऊ, ओड़ा। अब आते हैं इनका, इनके मूल शब्दों में आपका जोड़ना, उनसे एक नए शब्द बनाना। देखिए अब यहाँ पर है ऐत, आपका मूल शब्द है लठ, तो हमने इसको इसमें प्लस किया, जोड़ा, तो क्या बना? लठैत। अक्कड़, बूझ और पी, ये दो आपके मूल शब्द हैं जिसमें हमने इस प्रत्यय का प्रयोग किया था। देखिए क्या बना? भुजक्कड़। क्या बना? भुजक्कड़। और दूसरा क्या बना? पियक्कड़। नेक्स्ट है हमारा आका लड़ाका, लड़ाकू। नेक्स्ट है हमारा आलू। तो झगड़ा हमारा मूल शब्द है जिसमें हमने जोड़ा झगड़ालू। आक और ये चाल, चालाक। आऊ चाल, तो क्या बना? चलाऊ। और उपज में आऊ जोड़ा उपजाऊ। ओड़ा, और यहाँ पर लिखा है हमारा मूल शब्द भग, तो क्या बना? भगौड़ा। तो इस प्रकार लठैत, भुजक्कड़, पियक्कड़, लड़ाका, लड़ाकू, झगड़ालू, चालाक, चलाऊ, उपजाऊ, भगौड़ा, इनसे हमने नए शब्द बनाए। उसी प्रकार आपके सामने कर्तृवाचक कृत प्रत्यय के को बहुत सारे ये प्रत्यय दिए गए हैं, इनसे आप और भी अलग, इनसे अलग शब्द बनाने का प्रयत्न करें। जो शब्द यहाँ दिए गए हैं इनसे और अलग शब्द बनाने का अभ्यास करें। नेक्स्ट है हमारा कर्मवाचक कृत प्रत्यय। क्रिया के कर्म का बोध कराने वाले प्रत्यय। क्रिया के कर्म का बोध कराने वाले प्रत्यय कर्मवाचक कृत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे आपके शब्द हैं यहाँ पे क्रमवाचक में नी और ओढ़, तो क्या बना आपका? ओढ़नी। क्या बना आपका? ओढ़नी। ऐसे ही आपने न और ओढ़ शब्द में फिर से जोड़ा तो क्या बन गया? ओढ़ना। औना आपने जोड़ा मूल शब्द में तो क्या बना? बिछोना और खिलौना। तो ये था आपका क्रमवाचक। क्रमवाचक में एक बार फिर से देखिए क्या बताया हमने आपको, क्रिया के कर्म का बोध कराने वाले, ठीक है, तो क्या कहलाते हैं? कर्मवाचक कृत प्रत्यय। नेक्स्ट देखिए करणवाचक। क्या है आपका? करणवाचक। तो करणवाचक में क्या बताया गया है? क्रिया के साधन का बोध कराने वाले, क्रिया के साधन का बोध कराने वाले।
प्रत्यय करणवाचक कृत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे न, हमारा क्या है प्रत्यय? न। तो बेल तो क्या बन गया? बेलन। उ, झाड़ शब्द है हमारा मुँह तो झाड़ू। आ, ठेल और झूल शब्द है तो क्या बन गया? ठेला और झूला। तो ये था आपका करणवाचक। नेक्स्ट देखिए, भाववाचक कृत प्रत्यय। जिन प्रत्ययों के योग से भाववाचक संज्ञाएं निर्मित होती हैं उन्हें भाववाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे आई, आहट, आवट, आवा। तो ये क्या है आपके? भाववाचक कृत प्रत्यय। तो हमने जब इसमें जोड़ा तो क्या बना हमारा? सुनाई, पढ़ाई। घबरा में हमने आहट जोड़ा तो घबराहट, और चिल्ला में जोड़ा तो चिल्लाहट। उसी तरह से दिखावट, मिलावट, दिखावा, और क्या बना यहाँ पर? दिखावा और छलावा। तो ये थे हमारे भाववाचक। अब जोड़ेंगे हम क्रियावाचक। देखिए क्रियावाचक कृत प्रत्यय क्या होते हैं। देखिए जिन प्रत्ययों के योग से संज्ञा, अव्यय अथवा विशेष प्रकार के क्रिया शब्दों का निर्माण होता है उन्हें क्रियावाचक कृत प्रत्यय कहते हैं। जैसे य, रो मूल शब्द, तो क्या बना? रोया। ते मूल शब्द हंस में जोड़ा तो क्या बनेगा? हंसते। आ हिल में जोड़ा तो हिला। ता पढ़ में जोड़ा तो क्या बना? पढ़ता। तो इस प्रकार आप पढ़ रहे हैं क्रमवाचक, करणवाचक, भाववाचक, क्रियावाचक कृत प्रत्यय। ठीक है, तो इन प्रत्ययों में आपको बहुत सारे शब्द मूल शब्दों में हमने आपको जोड़ना बताया। आपके पास प्रत्यय दिए गए हैं इसमें कितने? पांच प्रकार के। उन प्रत्ययों से स्वयं आप और नए शब्द बनाएं और नए शब्द बनाकर उनका अभ्यास करें। नए शब्दों द्वारा उनका अभ्यास करें।